आज हम जानेंगे कि Infosys का स्टॉक प्राइस कुछ हफ्तों से क्यों नीचे गिर रहा है और भविष्य में इसके ऊपर जाने के कितने चांस हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। Infosys ने मार्च तिमाही में अपनी उम्मीद से कम कमाई की थी। इसका कारण ये था कि उन्हें बैंकिंग सेक्टर में काफ़ी कमजोरी का सामना करना पड़ा, खासकर अमेरिका और यूरोप में। Infosys ने फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए अपने रेवेन्यू आउटलुक को भी कम कर दिया। इसका मतलब यह है कि वे इस साल जितना पैसा कमाने की उम्मीद कर रहे थे उतना कमा नहीं पाए। इन सभी वजहों की वजह से Infosys के शेयर प्राइस में भारी गिरावट आई है। मार्च तिमाही के रिजल्ट आने के बाद एक ही दिन में इसका शेयर प्राइस 2019 के बाद से सबसे ज़्यादा गिरा था। Infosys के शेयर प्राइस की गिरावट का असर दूसरे IT शेयरों पर भी पड़ा। अगले 12 महीनों के लिए Infosys के शेयर प्राइस का औसतन एनालिटिक्स टारगेट 19 डॉलर है। इसका मतलब है कि ज़्यादा एक्सपर्ट का ये मानना है आने वाले 12 महीनों में Infosys का शेयर प्राइस 19 डॉलर तक पहुंच सकता है। हालांकि कुछ एक्सपर्ट का ये भी कहना है कि Infosys का शेयर प्राइस 13 तक भी गिर सकता है। Infosys के शेयर प्राइस पर क्या असर पड़ेगा यह कुछ बातों पर निर्भर करता है। जैसे अगर ग्लोबल अर्थव्यवस्था में सुधार आता है तो Infosys के शेयर प्राइस में भी बढ़ोतरी हो सकती है। अगर IT sector अच्छा परफॉर्म करता है तो Infosys के शेयर प्राइस में भी बढ़ोतरी हो सकती है। अगर Infosys अच्छा परफॉर्म करता है तो अपने टारगेट को प्राप्त करता है तो इसके शेयर प्राइस में भी बढ़ोतरी हो सकती है। ये सिर्फ फोरकास्ट है और गारंटी नहीं है कि Infosys का शेयर प्राइस कैसा परफॉर्म करेगा। कोई भी निवेश करने से पहले आपको अपना खुद रिसर्च करना चाहिए और किसी भी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेनी चाहिए। ऐसी वीडियो देखने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।